आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही स्पेशल कढ़ी। तो इस कढ़ी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 250 ग्राम खटुआ, जिसको हम खट्टी पालक भी कह सकते हैं। अगर आपके यहाँ ये नहीं मिलता है तो आप इसकी जगह नॉर्मल जो पालक होती है उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है, इसकी सारी पत्तियाँ एकदम खट्टी होती हैं, इसलिए इसे खटुआ बोला जाता है हमारे बुंदेलखंड में। तो इनको सबसे पहले हम काट लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने लिया है दो कप बेसन, आप देख सकते हैं, और यहाँ पर हरी मिर्च, दो हरी मिर्च हैं, हरा धनिया है, एक बैगन था जिसको मैंने डंठल समेत काट लिया है क्योंकि हम बिल्कुल देसी अंदाजे बनाने वाले हैं। कुछ लहसुन है, बारीक काट लिया है, और खटुआ को हमने चाकू से काट लिया है। यहाँ पर मट्ठा है, ये मट्ठा दही को मथ लिया जाता है तो मट्ठा बन जाता है। तो हमारे यहाँ डायरेक्ट मट्ठा मिल जाता है, अगर आपके यहाँ नहीं मिलता है तो आप दही को मथानी से या मिक्सी से मथ लीजिए तो वो मट्ठा बन जाता है। अब हम बेसन में डालेंगे करीब आधा चम्मच हल्दी पाउडर, और हमने जो मठा लिया है मठा को हम इसमें थोड़ा-थोड़ा डाल करके बेसन को अच्छे से घोल लेंगे। आप चाहें तो डायरेक्टली बेसन को मट्ठे में डाल सकती हैं, लेकिन फ़िलहाल मैं मट्ठे को अलग, बेसन को अलग अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि इसमें लम्स ना रहें भी और ये अच्छे से बिल्कुल स्मूथ बैटर बन करके तैयार हो जाए। जब ये पूरा अच्छी तरह से घुल जाएगा तो इसको हम सीधे मट्ठे में मिला देंगे। तो देखिए बेसन अच्छे से घोल बन गया है इसका, तो हमने इसको मट्ठे में मिला दिया है। तो इसकी क्वांटिटी आपको कुछ ज़्यादा लग रही होगी। अब हमने एक कढ़ाई में रखा है एक चम्मच तेल। गर्म हो जाए तेल तो इसमें हम डाल देंगे लहसुन। तो लहसुन हमने आधा ही डाला है और एक चुटकी हम डालेंगे हींग, और फिर हम इसमें डाल देंगे बैगन। तो आपको खट्टी पालक से पहले बैगन डालना है, दोनों को साथ में नहीं डालना है। और बैगन को हम थोड़ा सा चम्मच से चलाएंगे और इसको हम हल्का सा ही ये चलाने के बाद हम इसमें ऊपर से डाल देंगे खट्टी पालक। और अब हम दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो मैं बता दूं, पालक और बैगन दोनों ही बहुत जल्दी गल जाते हैं, तो इनको हमें पूरी तरह नहीं गलाना है, इनको बिल्कुल थोड़ा सा ही पकाना है ताकि ये हल्के से नरम पड़ जाए। तो इनको हम ढक देते हैं प्लेट से और इसको हम एक मिनट तक के लिए पकने देते हैं, ज़्यादा नहीं, बिल्कुल थोड़ा सा ही पकाना है। तो फ्रेंड्स करीब एक मिनट हो चुके हैं और ये देखिए खटुआ की जो पत्तियां हैं नरम पड़ गई हैं और बैगन भी हल्का सा नरम हो गया है। अब हम डाल देंगे जो हमने बेसन का घोल बना करके रखा हुआ था उस घोल को। तो मैं जो आपके साथ रेसिपी शेयर करने वाली हूँ ये बिल्कुल देसी तरीके की रेसिपी है।
अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो अभी आपको इसमें हल्दी का कलर बिल्कुल नहीं दिख रहा होगा, लेकिन धीरे धीरे जैसे ही ये कढ़ी पकेगी तो इसका जो कलर है एकदम पीला सा होता जाएगा। तो अभी हमने इसमें नमक नहीं डाला है तो हम इसमें नमक डाल देंगे। तो हमने इसमें स्वाद अनुसार नमक डाला है। अब हम इसमें करीब एक गिलास पानी और डालेंगे, क्योंकि ये पकने पे एकदम गाढ़ी होती जाती है, इसलिए हम यहाँ पर पानी डालेंगे। और क्योंकि ये खट्टी भी बहुत होती है, खट्टी पालक का इस्तेमाल किया है और मट्ठा भी खट्टा होता है। तो यहाँ पर हमने हरा धनिया, दो हरी मिर्च और कुछ हमने लहसुन की कली ली थी, तो इनको हम पीस करके इसकी चटनी बना लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए कढ़ी जो है बीच में हम एक दो बार इसको चला देते हैं। तो कढ़ी जो है पकना शुरू हो गई है। तो आप देख सकते हैं इसको आपको जब पकने लगे कढ़ी तो आपको गैस को बिल्कुल फुल कर देना है, फुल आंच पर इसको पकने देना है। तो धीरे धीरे कढ़ी एकदम फदकने लगेगी, यानी यानी कि ये बहुत अच्छे से पकने लगेगी। लेकिन जब कढ़ी जो है फदकती है तो उससे कुछ छींटे बाहर गिरते हैं, तो थोड़ा सा बच के करें। और यहाँ पर आपको बिल्कुल फुल फ्लेम पर कढ़ी को पकाना है, इससे बेसन का जितना कच्चापन है वो सारा ख़त्म हो जाएगा। तो इसको हम पकने देते हैं और जैसे ही ये पक जाएगी बिल्कुल आखिरी में हमने जो चटनी बना करके रखी है उसको हमें डालना है। तो इसका कलर देखिए बहुत अच्छा आ गया है, लेकिन कैमरा में शायद ये पकड़ नहीं पा रहा है, वो कलर नहीं दिख रहा है जो आया है, एकदम येलो कलर आया है इसका। चलिए कढ़ी जो है बिल्कुल पक चुकी है, तो हम इसमें डाल देंगे जो हमने चटनी पीस करके रखी हुई थी, इस चटनी को डाल देंगे और कढ़ी में मिक्स कर देंगे। बिल्कुल आखिरी में आपको करना है। चटनी डालने के बाद आपको सिर्फ आधा मिनट ही कढ़ी को पकाना है। तो ये बहुत टेस्टी लगती है। तो अगर आप पालक डालना चाहें तो पालक भी डाल सकते हैं, क्योंकि मट्ठे का जो टेस्ट है वो खट्टा होता है दही का। तो लीजिए हमारी जो कढ़ी है बिल्कुल तैयार है। इसको हम हल्का सा पकने देते हैं और गैस को हम बंद कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये खटुआ कढ़ी या खट्टी पालक वाली कढ़ी बहुत टेस्टी लगती है। इसके सामने आप पकौड़ी वाली कढ़ी खाना भी भूल जाएंगे, बहुत ही टेस्टी है। हमारे बुंदेलखंड की स्पेशल रेसिपी है, आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और मार्केट में पूछिएगा कि खट्टी पालक मिलती है आपके यहाँ या नहीं, जिसको खटुआ भी बोला जाता है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसे ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.